नमस्कार प्यारे बच्चों, मेरा नाम अभिषेक है और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ Tours on Indian Railway से संबंधित टॉपिक पर। बच्चों, यहाँ पर आपको बताया गया है कि रेलवे, जो भारतीय रेल है, उसकी क्या स्पेशलिटी है, क्या खासियत है ऑल ओवर वर्ल्ड में, वो सारी चीज़ें आपको इस पॉइंट में दर्शाई गई हैं। इसमें बच्चों बताया गया है, आप देख सकते हो, Indian Railways the fourth largest railway network in the world, यानी पूरे विश्व में चौथे स्थान पे है हमारा भारतीय रेलवे नेटवर्क। पूरे इतना बड़ा है ये नेटवर्क पूरे विश्व में सबसे बड़ा नेटवर्क है। And second largest in term of passenger abroad, और सेकंड लार्जेस्ट पैसेंजर्स के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो ये द्वितीय स्थान पर आता है। Have played a prominent role in the growth of tourism in the country. ये बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं रेलवे नेटवर्क हमारे भारत में। जितने भी टूरिस्ट लोग आ रहे हैं उन्हें घुमाने से संबंधित जितनी भी एक्टिविटीज़ की जा रही हैं वो रेलवे से संबंधित ही हो रही हैं, यानी रेलवे के द्वारा सारी चीज़ें संचालित की जा रही हैं, जिससे कि पर्यटक एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं। ये ट्रांसपोर्टेशन का बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है और इसका होना बहुत ही आवश्यक है। इसके बाद लिखा है, the large network of Indian Railways means that people irrespective of their economical means can travel in relative comfort. भिन्न भिन्न प्रकार की Indian Railways ने एक बहुत ही बड़ा नेटवर्क बनाया है और वो सभी स्तर के लोगों के लिए है, यानी कि उच्च उच्च वर्गीय जो पर्यटक हैं उनको भी घूमने से संबंधित चीज़ें, फैसिलिटीज़ प्रदान की जा रही हैं। और जो श्रेणियां हैं ट्रेन में वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की हैं। कुछ हाई क्लास हैं, फर्स्ट क्लास हैं, कुछ जनरल क्लास हैं, कुछ स्लीपर क्लास हैं, जिसकी वजह से भिन्न भिन्न प्रकार के जो कंफर्ट हैं, आरामदायक सुख सुविधाएँ प्रदान करने के लिए हमारी Indian Railway में बहुत ही महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं, जो कि पर्यटकों को सुख सुविधाएँ, हर प्रकार की सर्विसेज एंड फैसिलिटीज़ देने से संबंधित है। इसमें फूडिंग भी आ जाता है, यानी खान पान से संबंधित, और वो सर्विसेज भी हाई क्लास देने की पूरी कोशिश की जा रही है। इसके बाद आप देख सकते हैं the extensive railway network Spanning over sixty three thousand kilometres route, यानी सिक्सटी थ्री थाउजेंड किलोमीटर्स का रूट है हमारा रेलवे नेटवर्क, यानी भारतीय रेलवे नेटवर्क का रूट कितना बड़ा है आप देख सकते हैं, कितने बड़े दायरे को कवर कर रहा है। और इसमें ऑल ओवर कितने रेलवे स्टेशन हैं आप देख सकते हैं, sixty nine hundred and nine, छः हज़ार नौ सौ नौ स्टेशन हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये बहुत ही बहुत बड़ा सेक्टर कवर कर रहा है रेलवे नेटवर्क, हमारा भारतीय रेलवे नेटवर्क ये यहाँ पे दर्शाया गया है आपकी Class 9th की जो बुक है इसमें। Allows a person to travel to the remote corners of the country in relative easy. At the same time, a person from the remote corner of the country can visit tourist places across the country. ये जो ट्रेन है इसकी सुविधा से पर्यटक लोग अपने कंट्री, हमारे भारत देश जो कंट्री है इसमें एक स्थान से दूसरे स्थान बहुत ही जल्दी रिमोटली वो उस कॉर्नर पर जिस भी जगह पर वो जाना चाहते हैं उस पर्यटन स्थल पर बहुत ही आसानी से पर्यटक पहुँच जाते हैं। तो Indian Railway नेटवर्क की वजह से लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहुत ही आसानी से पहुँच जा रहे हैं। और ये जो दायरा है ये आप देख सकते हो ऑल ओवर इंडिया में 63,000 किलोमीटर्स का रूट कवर कर रहा है, जिसकी मदद से पर्यटक लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहुत आसानी से पहुँच जा रहे हैं और उन्हें भिन्न-भिन्न प्रकार की सुख सुविधाएँ रेलवे में प्रदान की जा रही हैं। अब यहाँ पे आप लोगो देख सकते हो, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे का लोगो है। इसके बाद लग्जरी ट्रेन जो है पैलेस ऑन व्हील्स, इसका भी लोगो बना है। आप देख सकते हो लग्जरी ट्रेन्स हैं, मोस्टली, अ, जो टूरिस्ट होते हैं उन लोगों के लिए स्पेशली चलाई जा रही हैं। इसके बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं Indian Railway have many enticing rail tour packages on offer. Indian Railways के द्वारा बहुत से महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं पर्यटकों को भिन्न-भिन्न प्रकार के Tourism पैकेज प्रदान करने के लिए। This includes the special ticketing facilities on offer such as circular ticket with flexibility. पर्यटकों को भिन्न-भिन्न प्रकार की टिकटिंग और भिन्न-भिन्न प्रकार की फैसिलिटीज़ प्रदान की जा रही है, उसमें इंक्लूड है। इस टिकट्स का योगदान कितना अच्छा है जो अपने स्थान से किसी गंतव्य स्थान या कोई भी पर्यटन स्थल अगर पर्यटक जाना चाहें, उन्हें उस अपने स्टेशन से किसी अदर पर्यटन स्थल से संबंधित स्टेशन तक पहुंचाने का कार्य करता है टिकट।
This gives one an easy way of touring India और going for pilgrimage at one's own leisure. कोई पिलग्रिमेज से संबंधित पर्यटन स्थल पर जाना चाह रहा है, लोगों की भिन्न भिन्न प्रकार की सोच और बुद्धिलब्धि के अंतर्गत वो भिन्न भिन्न पर्यटन स्थलों पर घूमना पसंद करते हैं और इसके अंतर्गत इंडिया के किसी भी कोने में वो जाकर ट्रेन की मदद से घूम सकते हैं। Special Indian Railways train like hill train operating Shimla and Ooty as well as the World Heritage train of Darjeeling. यानी बच्चों शिमला और ऊटी में ये स्पेशल ट्रेन दी जा रही है, services and facilities special train के द्वारा दी जा रही है, जो world heritage train of Darjeeling के नाम से जाना जाता है। दार्जिलिंग का बहुत ही अच्छा एटमॉस्फेयर है जिसे पर्यटक देखने के लिए जाते हैं और इसमें मोस्टली लोग शिमला और ऊटी जा रहे हैं, तो वहाँ से संबंधित कई ट्रेन्स दी गई हैं पर्यटकों की सुख सुविधाओं से संबंधित हमारी गवर्नमेंट के द्वारा। उसमें हिमालयन रेलवेज़ भी आती है और ऐसी कई प्रकार की लग्जरी ट्रेन्स हैं जो कि हमारी Indian Railways के द्वारा प्रदान की जा रही हैं। Himalayan Railways are a great way to explore the hilly terrain. Luxury trains like Maharaja Express. Himalayan railway के द्वारा कई प्रकार की लग्जरी ट्रेन संबंधी सुविधाएँ पर्यटकों को दी जा रही हैं, जहां पे लग्जरी संबंधित सर्विसेज एंड फैसिलिटीज़ ट्रेन के अंदर सुख सुविधाएँ प्रदान की जा रही हैं टूरिस्ट को, जिसमें कि पैलेस ऑन व्हील्स है, महाराजा पैलेस है, गोल्डन चैरियट है और इसके अलावा और भी कई ट्रेन्स हैं जिनका व्यू बहुत अच्छा होता है। वो जिस रूट से जाती हैं वो व्यू बहुत अच्छा मिलता है पर्यटकों को और उस ट्रेन के अंदर भी लग्जरी प्रकार की सुख सुविधाएँ कस्टमर्स को प्रदान की जा रही हैं, गेस्ट को प्रदान की जा रही हैं, जो टूरिस्ट लोग लुत्फ़ उठाते हुए पर्यटन स्थलों पर जाते हैं। तो इन प्रकार की लग्जरी ट्रेन ऑफर करती हैं a chance to travel to various destination in the lap of royal luxury संबंधी सुविधाएँ, जो भिन्न भिन्न प्रकार की लग्जरी संबंधित सुविधाएँ जो हैं, अगर आप वीडियोस और फोटोज़ में देखोगे, आपकी किताब में भी बहुत अच्छी फ़ोटो बनी हुई है, इसे आप देख सकते हो कितनी लग्जरी कोचेज़ से संबंधित ये पूरा रेस्टोरेंट आप देख सकते हो। ट्रेन में एक तरह से पूरी रेस्टोरेंट संबंधी सुविधा मिल रही है। तो ये चलते हुए कितना अच्छा व्यू, काफ़ी अच्छा नज़ारा मिलता है माउंटेन और हिली एरिया का।
और इसके अलावा आप यहाँ पे बहुत अच्छा खान पान मिल रहा है ट्रेन में। तो ये लग्जरी संबंधी जो ट्रेन है, इसका नाम है महाराजा एक्सप्रेस। ये महाराजा एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर के रेस्टोरेंट का व्यू है। तो बहुत ही लग्जरी ट्रेन जो हैं ये बनाई गई हैं स्पेशली गेस्ट के लिए और ये जो दायरा कवर कर रही हैं, ये यहाँ पे आप देख सकते हो। बॉम्बे से चल रही है ट्रेन, फिर उदयपुर उदयपुर से होते हुए जोधपुर जोधपुर से बीकानेर बीकानेर से जयपुर जयपुर से रणथंभौर रणथंभौर से आगरा आगरा से दिल्ली जा रही है ये ट्रेन। और ये मैप था महाराजा एक्सप्रेस ट्रेन के जाने का। और Maharaja express train world famous है, लग्जरी ट्रेन है और Indian Railways के द्वारा चलाया जा रहा है। तो ये बच्चों आप देख सकते हो, ये भिन्न भिन्न प्रकार के पर्यटन संबंधी डेस्टिनेशंस कवर कर रही है ये ट्रेन। ऐसे पैलेस ऑन व्हील्स भी ट्रेन है और दार्जिलिंग हिमालयन रेलवेज़ ये भी बहुत लग्जरी ट्रेन है। इसके द्वारा भी कई जगहों पे पर्यटन स्थलों पर पर्यटकों को घूमने से संबंधित अवसर प्रदान किए जा रहे हैं। तो बच्चों, इसके साथ ही आज के दिन का सेशन यहीं ख़त्म करते हैं। बाकी ये चीज़ आप हमेशा के लिए ध्यान रखिएगा कि Indian Railways जो है ये fourth largest railway network in the world है, विश्व में चौथे स्थान पर है। और जो ये कवर कर रहा है दायरा, ये 63,000 किलोमीटर्स रूट का दायरा कवर कर रहा है, जिसमें कि 6,909 स्टेशंस हैं पूरे भारत में। तो आज का सेशन बच्चों यहीं ख़त्म करते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।